सो गाइज, आपने नोटिस किया होगा कि अभी कुछ दिनों से मैं dark web को थोड़ा और ज़्यादा कवर कर रहा हूँ, अपनी एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहा हूँ। उससे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैंने कैसे डिस्कवर किया dark web को, डीप वेब को। आज मैं बताने वाला हूँ कि क्या कभी मैंने रेड रूम देखा है, क्या dark web पर इतनी घिनौनी चीज़ चल रही है। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि dark web पर रेड रूम मैंने भी नहीं देखा है और मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, उन्होंने भी कभी भी रेड रूम नहीं देखा है। ये सारी चीज़ें हमने सिर्फ पढ़ी हैं, सुनी हैं, ये कभी देखी नहीं है। तो रेड रूम अवेलेबल है dark web पर, अगर आप जाके देखेंगे तो आपको ऐसे बहुत सारे पेजेस नज़र आएंगे जो आपको काउंटडाउन दिखाएंगे कि तीन दिन में या चार दिन में या तीस दिन में रेड रूम का जो लाइव सेशन है वो शुरू होने वाला है और आपको उसके लिए बिटकॉइन देने हैं। वहाँ पर बिटकॉइन का एड्रेस होता है और एक बार में वो आपको अराउंड वन थाउजेंड डॉलर्स यानी कि पिछहत्तर हज़ार रुपये मांगते हैं वो एक बार आने के। और रेड रूम के भी उन्होंने अलग अलग रैंकिंग सिस्टम बना के रखा है, यानी कि कमांडर, फिर मास्टर और आप सिर्फ देखने वाला। जो सबसे देखने वाला है, जो सबसे सस्ता टिकट है, उससे महंगा फिर कमांडर है, then master है। सो बेसिकली जो मास्टर होता है, जो कमांडर होता है, वो हायर रैंक होती है according to the stories red rooms को देखने की। तो जो कमांडर होता है वो रेड रूम में अगर किसी को टॉर्चर कर रहे हैं, किसी को लाइव मर्डर कर रहे हैं, तो वो कमांड कर सकता है कि ये करो वो करो। अब ऑब्वियसली ये चीज़ें दिखाने वाली नहीं होती हैं, तो मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि मेरे को भी नहीं पता है कि ऐसी वीडियो होती हैं कि नहीं होती हैं। हाँ, वो लोग स्क्रीनशॉट वगैरह लगा के रखते हैं जो कि शायद किसी मूवी से लिया गया हो, you never know, कुछ भी ऐसा हो सकता है, कहीं और से क्लिप उठाई गई हो, तो लाइव किसी ने देखा नहीं है। लेकिन ये ना dark web पर जो फ्रॉडस्टर्स होते हैं, स्कैमर्स होते हैं, उनको पैसा, उनका पैसा उखाने का एक बहुत अच्छा ज़रिया होता है। ये लोग क्या करते हैं कि बिटकॉइन का एड्रेस वहाँ पर दे देते हैं और बिटकॉइन का एड्रेस वो जब देते हैं तो उसमें ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, आप देख सकते हो, तो मतलब वो लोग पैसा कमा रहे हैं इससे। बट क्या वो रेड रूम रियल में हो रहा है? नहीं गाइज, वो नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से बात की है जो लगभग लगभग बहुत सालों से dark web पर ही सर्व कर रहे हैं और उनको आज तक कुछ भी ऐसी चीज़ मिली नहीं है। अगर होती और ये कोई लेजिटिमेट अगर बिजनेस होता तो उनको भी ज़रूर देखने को मिलता, बट उनको देखने को नहीं मिला। कुछ लोगों को क्लिप्स वगैरह मिली हैं, बट वो फेक क्लिप्स भी हो सकती हैं और फेक क्लिप्स ये कहीं से उठा के दे दी, वो क्या पता है लाइव चला है नहीं चला है, कोई इसका कुछ पता नहीं है गाइस। मैं आपको कह दूं, जो लोग बोलते हैं ना कि डीप वेब पे, dark web पर बहुत घिनौनी चीज़ है, मैं गाइस आपको बता दूं कि surface web deep web dark web से ज़्यादा घिनौना है। आपको मालूम है कि सरफेस वेब पर, आपके यूट्यूब पर खुद अगर आप फुल स्टॉप पंक्चुएशन, जो आपको करना नहीं चाहिए, अगर आप फुल स्टॉप लिख दोगे यूट्यूब पर और आप सर्च करोगे तो आपको बहुत क्रीपी स्टफ मिलेगा। कुछ ऐसी वीडियोस मिलेंगी जो नॉर्मली यूट्यूब अलाउ नहीं करता। सो ये कैसे हो रहा है I don't know, but YouTube पर फुल स्टॉप लिख के, सिर्फ एक फुल स्टॉप लिख के अगर आप सर्च करते हो फुल स्टॉप पंक्चुएशन, तो बहुत अजीब वियर्ड डरावनी चीज़ें देखने को मिलती हैं। और ये मैं पहला नहीं बता रहा हूँ कोई इंसान, ये बहुत बार इसके डिस्कशन बहुत बड़े चैनल्स पे और बहुत सारे लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। गूगल पर भी आप लिख सकते हैं कि यूट्यूब पर ये क्या है full top full stop punctuation और ये क्या हो रहा है। क्रीपी स्टफ है बहुत ज़्यादा। ऐसा लोग बोल रहे हैं कि ये डाल रहे हैं किसी चीज़ को सीक्रेट कोई मैसेज देने के लिए या कुछ बहुत वियर्ड सेक्शन है यूट्यूब का जो अभी एल्गोरिदम ट्रैप उसका नहीं कर पाया या I don't know, but बहुत वियर्ड स्टफ है। आपको पता है कि सरफेस वेब पर ही बहुत घिनौने क्राइम ऑलरेडी हो चुके हैं। कुछ आपको पता है कि फेसबुक पर लोगों ने क्राइम करते हुए लाइव स्ट्रीम की है, किसी को भद्दे कमेंट करते हुए, किसी को कुछ करते हुए, you know live America में ऐसा हुआ था कि पुलिस ने पकड़ लिया था, कुछ लोग किसी स्पेशल रेस के प्रति क्राइम कर रहे थे और उसे लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, वो तो अंदर गए ही होंगे। मैं एक और बात बताना चाहता हूँ आपको कि dark web पर जो आप red rooms वगैरह ये सारी चीज़ें जो भी देख रहे हो ना, ये हो सकता है कि एफबीआई द्वारा रखा गया हनी पॉट हो। मतलब क्या हनी पॉट? मतलब बेसिकली एक ऐसा ट्रैप होता है जो कि लोगों को पकड़ने के लिए और हैकर्स को पकड़ने के लिए बेसिकली बनाया जाता है। यहाँ पर एक फेक टारगेट रखा जाता है जिसे हैकर, जैसे कि कहता है हनी पॉट, मतलब एक बहुत लुभावनी चीज़। तो क्या किया जाता है, एक ईजी टारगेट रखा जाता है जिसे कोई अगर हैकर होगा तो लालच में उसे हैक करने आएगा और वो अपनी डिटेल वहीं पे छोड़ के चला जाएगा और जो एफबीआई उसे ट्रैक कर लेगी। सो ये जो red rooms वगैरह है ना, ये ज़्यादातर फेक हैं, स्कैमर्स के द्वारा बनाए गए हैं और ये एफबीआई के हनी पॉट्स भी हैं। मतलब जो लोग इनमें पैसा भेजेंगे, सो that means वो लोग लाइव मर्डर और लाइव टॉर्चर किसी का देखना चाहते हैं। सो वो लोग सही नहीं है तो वो एफबीआई की नज़र में आ जाएंगे, क्योंकि वो लोग पैसे भेजेंगे, वो लोग कुछ डिटेल भेजेंगे या कुछ भी भेजेंगे तो उसके ज़रिए एफबीआई उनको ट्रैक कर सकती है। अब बोलते हैं कि यार dark web पर आ, sagar भाई हम जाएंगे तो रेड रूम तो नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ ऐसा क्रीपी स्टफ भूत हो गई। क्रीपी स्टफ कहाँ पर नहीं है? सरफेस वेब पर इतना क्रीपी स्टफ है। अभी मैंने full stop full stop punctuation के बारे में बताया आपको, वो कम क्रीपी है क्या? इतनी अजीब चीज़ें। आप रेडिट पर चले जाओ, रेडिट पर आपको बहुत ऐसी चीज़ें मिलेंगी कि डीप वेब को भूल जाओगे आप, dark web को भूल जाओगे, इतना क्रीपी स्टफ है। तो इस दुनिया में भाई गलत गलत सोच रखने वाले, शैतानी सोच रखने वाले लोग हैं, जो हालांकि ऐसा भूत प्रेत कुछ होता नहीं है, बट ये लोग मानते हैं और इस हिसाब से वो रहते हैं और इस हिसाब के जो थॉट्स वगैरह हैं वो शेयर करते हैं। अब वो चाहे सरफेस वेब हो, dark web हो, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। बट सरफेस वेब पर ये थोड़ा सा रहता है कि चीज़ें सेंसर हो जाती हैं, डीप वेब dark web पर इतनी नहीं हो पाती। तो dark web पर जाने पर भूत प्रेत पकड़ने का तो कोई खतरा नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा गाइज dark web पर जाने का कोई खतरा अगर आपको होगा तो वो है मैलवेयर आने का या कोई अपनी डिटेल आपकी लीक हो जाए। तो dark web डीप वेब को सर्फ करना इलीगल तो नहीं है। अगर आप वहाँ कुछ गलत कर रहे हैं, इलीगल कर रहे हैं तो वो गलत है भाई। वैसे नॉर्मली सर्फ करना ऐसा कोई कानून नहीं है।
नॉर्मली सर्फ करना मतलब अगर आप फॉरियम वगैरह कुछ देख रहे हो, कुछ वेब डेड वेबसाइट देख रहे हो जिसमें कुछ ऐसा इलीगल नहीं है, सो वो कोई गैरकानूनी नहीं है। अगर वहाँ जाके आप गलत चीज़ों को खरीद बिक्री कर रहे हो या गलत एक्टिविटीज़ में शामिल हो रहे हो, दैट इज़ इलीगल, इस चीज़ को आप समझिए। बट मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ यार कभी भी डीप वेब को, ऐसे dark web को सर्फ करना, बिकॉज क्या है कि उसमें बहुत थिन लाइन होती है। आप कब ऐसी जगह पर चले जाओ जो गैरकानूनी और गलत लिंक क्लिक कर दो और आपके ब्राउज़र में कोई ऐसी स्क्रिप्ट रन कर, कर जाए जो आपके पूरे कंप्यूटर को हैक कर दे कर दे, वो एक बहुत बड़ा इशू है। आजकल तो सरफेस वेब पर ये चल रहा है कि गूगल क्रोम में वल्नरेबिलिटी है और कोई जावास्क्रिप्ट वगैरह रन होके आपके पूरे कंप्यूटर का डेटा कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है ऑन सरफेस वेब। तो आप dark web का तो अंदाज़ा लगा सकते हो कि वहाँ क्या क्या हो सकता है। सो जो सबसे बड़ा रिस्क अभी dark web को सर्फ करने का है गाइज, वो ये है कि आपके कंप्यूटर में मैलवेयर आ जाएगा। भूत वूत से मुझे कोई टेंशन नहीं होती है, मैं बता लोगों को बताता हूँ। हालांकि भूतिया वीडियो काफ़ी बनाई मैंने, क्रीपी स्टफ के ऊपर काफ़ी बात की है, बट वो एक अलग फेज़ है, उसके बारे में मैं फिर कभी बात करूँगा। हालांकि ऐसी अनएक्सप्लेन्ड चीज़ें भी हैं dark web पर जिन्हें काउंटर क्वेश्चन करके एक लॉजिकल आदमी को भी बोला जा सकता है कि भाई ये क्यों हो रहा है, जब ये हुआ है तो ऐसे क्यों हुआ है। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो एक्सप्लेन नहीं की जा सकती, बट जो ज़्यादातर जो चीज़ें चलती है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि मैलवेयर आने का ही खतरा, उसके बाद भूत वूत पकड़ने का कोई नहीं है। हाँ, अगर आप गलत लोगों के साथ शामिल हो जाते हैं वहाँ पर एंड uh, कोई डील वील कर रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो भाई फिर आपको ऑफलाइन वर्ल्ड में भी खतरा हो सकता है। ऐसे केस में तो आपको अथॉरिटीज़ को अप्रोच करना चाहिए। सो गाइज़ ये बता दिया मैंने कि डीप वेब dark web क्या है और मतलब red room real में होते हैं या नहीं होते हैं। गाइज रेड रूम नहीं होते, किसी ने नहीं देखे, ये सब एक अर्बन लेजेंड या ऐसे कुछ भी कहावत कह सकते हो जो चलती हुई आ रही है dark web पर, पर अभी किसी ने देखा नहीं है। हाँ, ये है कि पहले हुआ करता था कि बड़े बड़े जो टेररिस्ट ग्रुप होते थे उनका नाम लेकर वो लोग ऐसी वीडियोस प्ले किया करते थे और इस चीज़ को काफ़ी चलाया और बहुत पॉपुलर किया। क्योंकि जब dark web ज़्यादा पॉपुलर हुआ, इसको और ज़्यादा लोगों के बीच में रखा गया, तो एक ऐसी जगह करके दिखाया गया कि भाई बहुत भयानक जगह है, यहाँ पर तो सबसे घिनौने क्राइम हो रहे हैं, सबसे भयानक भूत रह रहे हैं। एक यूट्यूब पर जब जियो आया और उसके बाद जो लोगों ने वीडियो बनानी शुरू की तो dark web जो एक टॉपिक था बहुत ज़्यादा सेंसेशनल टॉपिक था, तो इस पर बहुत व्यू आते थे। अब जो उनके पास नॉलेज थी, जो कंटेंट तो बहुत लिमिटेड था, तो इसीलिए उन्होंने उसको भूत के साथ जोड़ दिया। सो उससे क्या हो गया, उनको और ज़्यादा क्रीपी स्टफ मिल गया। ऐसी बहुत सारी वीडियोस थी गाइज जो नॉर्मल ऐसी वीडियो थी, किसी मूवी की क्लिप थी, उनको ही ब्लैक एंड वाइट करके लोगों ने ऐसे लो क्वालिटी का बना के ये क्लेम किया कि दैट ये एक डीप वेब या dark web की वीडियो, और उसके ऊपर पूरे के पूरे एपिसोड बना दिए। ये चीज़ मैं जानता हूँ कि जब मैं कंटेंट बना रहा था तो मैंने भी बहुत रिसर्च की थी, उसमें बहुत सारी वीडियो क्लिप्स मैंने देखी थी, उसमें बहुत सारी वीडियो क्लिप्स जो मुझे अवेलेबल हुई थी गाइज वो किसी मूवी की ली गई थी और वो real deep web dark web की वीडियोज़ नहीं थी। सो इससे पता चलता है कि इसको ज़्यादा सेंसेशनल बना दिया गया और इसीलिए लोगों ने फिर भूत प्रेत की कहानी बताना शुरू कर दिया। अब dark web के ऊपर मैं बहुत वीडियो बनाता हूँ गाइस, डीप वेब के ऊपर आपने भी देखा होगा, अब लोग बोलते हैं कि sagar भाई का फेवरेट टॉपिक है dark web डीप वेब। तो गाइस मैं इसलिए बनाता हूँ क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन अपडेट होती रहती है अब नई नई चीज़ें आती रहती हैं, मैं आपको नॉलेज देता रहता हूँ, नए लोग आते हैं तो ये चीज़ें अपडेट होती हैं तो वीडियो भी अपडेट होनी चाहिए ना। मैं जाके पुरानी वीडियो में जाके तो उस चीज़ को मेंशन नहीं कर सकता हूँ ना कि अब ऐसा नहीं है, अब ऐसा नहीं है। एक वक्त था मैंने भी बनाई थी रेड रूम के ऊपर वीडियो बनाई थी जहाँ बताया था कि भाई ऐसा होता है। ये मैंने ये बताया था जो नॉलेज अवेलेबल थी इंटरनेट पर, राइट। मेरा कोई फर्स्ट ऐसे फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं है, मैं कोई रेड रूम में जाके नहीं बैठा रहता हूँ, मेरा खुद का काम है, मैं यूट्यूब करता हूँ, मैं घंटे घंटे बैठ कर लोगों के लाइव टॉर्चर मर्डर नहीं सर्च कर सकता, राइट। तो जो मैंने सुना था उस चीज़ के बारे में मैंने बताया। मैंने भी होम पेजेस देखे थे जो क्लेम कर रहे थे कि भाई इतने दिन लेफ्ट रह गए हैं, लाइव टॉर्चर होगा जो चलेगा, इसमें पैसे भेजो। और मेरे पास पिछहत्तर हज़ार रुपये, और किसी के पास भी नहीं है यार भारत में, पिछहत्तर हज़ार रुपये कौन दे रहा है ये सब चीज़ देखने के लिए। और अगर वो दिखाएंगे भी तो उसका कोई प्रूफ नहीं है कि वो रियल होगा कि फेक होगा। तो कोई वीडियो उठा के किसी टॉर्चर की कहीं से उठा के डाल देंगे। इवन सरफेस वेब पर भी ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो सरफेस वेब भी इक्वली क्रीपी है गाइस। और अब आपको रियलिटी पता चल गई कि मैं रेड रूम पर गया हूँ, नहीं गया हूँ, और क्या dark web को लेकर चीज़ चल रही है। ऐसे ही आ, मैं शोज़ लेकर आता रहूँगा जहाँ पर मैं ऐसे वन टू वन आपसे बात करूँगा इस चीज़ के बारे में, जो भी मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं चीज़ों से लेकर और जो भी चीज़ है उनको मैं थोड़ा सा आपके सामने शेयर करूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट है, एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। 299 रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। ऐसी जगह बिटकॉइन भेजने से अच्छा तो मेरे कोर्सेज ले सकते हैं आप, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.